हेडलाइंस के बाद चली रुक करते हैं खबरों का प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने राजस्थान की कोटा निवासी और भारती सेना से मेजर के पत्स से रिटायर्ड हुई प्रमीला सिंग को पत्र लिखा है पियम मोदी ने पत्र में कहा कि इस मुश्किल समय में कई ऐसे मिसाल देखने को मिली हैं जिन्होंने हमें मानवता पर गर्व करने का अफसर दिया मुझे उमीद है कि मेजर और उनके पता जी इसी प्रकार अपनी पहल से समाज में जागरुकता फैलाते हुए अपने कारें से लोगों को जागरुक करेंगे बतादी की कुरोना काल में लॉकडाउन के समय जब लोग अपने अपने घरों में राशन पानी की व्यवस्था में जोटे थे उस समय मेजर प्रमिला सिंग अपने पिता श्याम वीर सिंग राठोर के साथ मिलकर बे जुबान और बे सहारा जानवरों की सेवा कर रही थी 1986-86 की बात है मेरे बच्चे बच्ची दोने चोटे थे और उसकी जाय करते थे उस समय वह साइब को यह एक स्टे पपी या तो किसी का पालतु था किशी निकाल दिया होगा तो वह उठा कर पर लाए थे तो थोड़ा उसकी तब्यत भी ठीक नहीं थी थी पर मैंनों को काजी किसी का है यह पालतु हो सकता है लेकर उना फर घर रख लिया तब से फिर वह दीरे दीरे करके क्योंकि उसके लिए और भी आसपास जोगी कोई कुटे थे कभी घाल थे कुछ भी थे तब से वह सुवात हुई उसके बाद इने की जंसंख्या बरती गई कभी कोई गाल था को बीमार था फिर वह उसका टीटमन कराया फिर वह सब को यहां रखा दीरे दीर करके उसमें कुछ फीमेल थी तो उनकी वज़े से क्या है वह फीमेल की बढ़ गई कुछ आल बाद जाकर पिर इनकी जो है उनकी जन्संख्या को कंट्रोल कैसे कर इं पर इसका खयाल यह उनको इनकी जो है ओपरेशन लशंदी की जाए और जिससे जन्संख्या नहीं बड़े फिर यह ज्यादा सड़क पर जैसे कई वार बाहनों से कोचल जाते हैं तो बड़ा बड़ा लगता था उसे साब से हमारे जमाक में यह खाल आया कि ठीक है इनकी शेवा करें दुखी है उनको खाना दें उनके लिए शेल्टर दें